जनता सब देखती है और अब्जर्ब करती है वो अपना मत से बताने का काम करती है और आज देश कॉंग्रेस मुक्त होते जा रहा है यह साबित करता है कि कॉंग्रेस के खिलाब पूरे जनता में आक्रोस है जिन्होंने 60 साल तक इस देश को लूटा एक परिवार में उनके खिलाब हाक्रोस है उनके खिलाब गुसा है और उसी का नतीज़ा है कि ये लोग इस तुफान में कहीं दूर दूर तक नजर नहीं आ रहे हैं आप देखे न हम लोगोंने आज 22 दिन हो गए अपने 21 उमिद्वारों को घोसना कर दिया अचार संगिता लगे हुए इतने दिन हो गए अभी तक जहारखन में एक भी उमिद्वार का घोसना आपने क्यों नहीं किया कि आपके पास उमिद्वार नहीं है या आप में तालुकात अच्छे नहीं है गट बंदन में तो ये बात उन लोगों से जब पूछिएगा तो लोग तो बात को घुमाएंगे कहां इलेक्रोल बॉंड पर ले जाएंगे और कहां इंकम टेक्स पर ले जाएंगे फिर इडी पर ले जाएंगे फिर सिवी पर ले जाएंगे लेकिन तथे का बात वो नहीं करेंगे हकीकत बात है कि उनका कोई भी उमिद्वार आज लड़न अभी तो देखिए हम तो डोज देते हैं इर्फान अंसारी को तो दो महिना चुप रहते हैं और दो महिना के बाद हमारा दवा का असर कम होता है तो अलबल बोलना शुरू कर देते हैं फिर मुझे लगता है उनको डोज देने का समय आ गया है नहीं देखे वो तो मैंने बताया कि एक महत्वा कांचा होता है अती महत्वा कांचा करके सिकार हुए हैं और कांग्रेस जब उनको दुदकार करके भगाएगी तो यही प्लेट फॉर्म हो गाई यही अस्थान है जहां हम और वो एक साथ ज्वाइन किये थे वो आज गये हैं फिर उनको लोट करके यही आना पड़ेगा दूसरा कोई ठीकाना उनका उनको मान शम्मान प्रतिष्ठा और मौका मिलने पर जेड़ प्लस सुक्रिटी के साथ आने वाला समय में सरकार में भी ऐसे लोग नगया में अपर ध्याश्रिया को जब दोज देता हूं तो मात्र दो महिना उनके दिमाग पर असर रहता है मैंने बोला था कि मेन रोड में आतंकवादी दती विधी चलाने वाले लोगों के घर पर बुल्डोजर चलेगा दो महिना चुप थे अब दो महिना कल पूरा हो गया फिर बोलना शुरूट है इर्फान को आप लोग इतना नोटिस कर रहे हैं तो कुछ दिन में फिर पत्रकार वोगा आपको नोटिस नहीं करेंगे देखे बातों को तोड मरोड करके पेस करना बहुत आसान है निसिकान दूबे जी का कहना बिल्कुल यह नहीं था आप उसको सुनिये आप उसको समझे ले किस परिपेक्ष में उन्होंने क्या कहा एक मंत्री ने डाक बंगला चौक पर उतना बरा करोडो करोड का प्रोपटी लिया इस विसय में उन्होंने अपने बात को रखा उसको जब निसिकान जी ने बता दिया तो मुझे नाम लेने क्या जबुरत था निसिकान जी ने बता दिया है और आप लोग भी जान रहे हैं